नमस्ति फ्रेंड्स, बजेट फ्रेंडली प्रोड़क्ट रिव्यूज और फिलिप्स एर फ्रायर रेसिपीस के लिए सब्सक्राइब कीजिए मेरा यूट्यूब चैनल रिव्यूज और रेसिपीस पाई रमिश्वरी लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन प्रेस करें प्रोड़क्ट खरीदने के लिए डिस्क्रिप्शन में जाए लिंक पर क्लिक करें ये है आईफबी डिश्वाशर नेप्चून वी एक्स और इस वीडियो में आप देखने वाले हैं ये जो किच्चन आइटम्स आपको दिख रहे हैं वो डिश्वाशर में आसानी से हम कैसे क्लीन कर सकते हैं उसका वीडियो सबसे पहले मैंने एक टीस्पून आइफबी डिश्वाशर डिटर्जन डाला है डिटर्जन कमपार्टमेंट में और ये है किच्चन सिंक का स्टेनलस स्टेल स्ट्रेनर और गैस्टो के स्टैंड्स रिंग्स और स्टोन का मोटार और पिलर एपल कटर किच्चन सीजर नाइफ इस सब आइटम्स मैं अभी आपको डिश्वाश करके दिखाने वाली हूँ ये जो स्टोन का मोटार है जिसमें मैंने लसन पीसी थी उसको लसन का बास आता रहता है लेकिन जब हम इसे डिश्वाशर में डालते हैं डिश्वाशर में क्लीन करते हैं तो ये साफ पे होता है और बद्भू भी निकल जाती है और किच्चन स्टोव के जो स्टैंड्स हैं वो भी आसानी से dishwasher में clean हो जाते हैं तो मैंने ये आदत सी बना ली है ये सब items मैं dishwasher में ही साफ करती हूँ तो ये देखिए मैंने ये इस तरह से रख दिये है ये जो मेरा kitchen scissor है बर्गनर ब्रेंड का ये dishwasher safe नहीं है फिर भी मैं इसे dishwasher में साफ करती हूँ अभी तक कुछ भी problem नहीं है उसे अब ये ready है basket dishwash करने के लिए ये सब items dishwash करने के लिए मैंने सबसे कम temperature का program और सबसे कम time वाला program choose किया है जो है 30 minutes का program और इसमें temperature रहता है 40 degree centigrade तो अब इसके results देखेंगे आप देख सकते हैं एक एक item में आपको दिखा रहे हूँ अभी ये hygienically wash हुए है साफ हुए है germ free हुए है और इन में से बद्बू भी निकल गई है और ये सब items effortlessly cleaning होके ready है फिर से use करने के लिए ये वीडियो आपको कैसा लगा ये comment box में जरूर लिखे और कुछ सवाल हो आपके dish washing से संबंदित या फिर IFP dishwasher से संबंदित तो भी comment box में जरूर लिखे ये देखिए ये kitchen sink का जो stainless steel का strainer है उसे साफ करते रहना पड़ता है तो मैंने आदद डाली है मैं ये dishwasher में ही डालती हूँ इसलिए ये साफ बना रहता है और ज्यादा दिन तक मैं इसे इस्तमाल कर सकती हूँ तो ये है सभी kitchen items साफ होने के बाद कितना easy और effortless है इन items को साफ करना IFP dishwasher का इस्तमाल करके ये वीडियो आपको कैसा लगा ये comment box में जरूर लिखे सब्सक्राइब कीजे Reviews and Recipes by Rameshwari Notifications के लिए Bell आइकन प्रेस करे इस वीडियो को Like करे, Share करे Products खरेदने हैं तो इस वीडियो के description में देगे link पर click करे Thanks for watching